Hey guys, once again welcome back to my channel. मैं हूं अंजना और अब सारी की सारी फेस्टिवल्स ओवर हो चुकी है और अब शुरू होने वाली है वेडिंग सीज़न। तो वेडिंग सीज़न में सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत होती है वो साड़ी की ज़रूरत होती है। वेडिंग्स में साड़ी हर एज ग्रुप के लोग वेयर करते हैं। तो आज की हॉल में मैं डिफरेंट टाइप्स की साड़ियाँ लेकर आई हूँ जो कि वेडिंग्स के लिए या पार्टी के लिए बहुत ही अप्रोप्रिएट है। जितनी भी साड़ियाँ हैं सारी की साड़ी डिफरेंट टाइप की है, बिल्कुल एक सी साड़ी नहीं है। आज के हॉल में हर तरह की साड़ियाँ हैं, सिल्क भी है, एम्ब्रॉयडर्ड भी है, जरी की भी है और गोटे पट्टी की भी है और सिंपल लुक वाली भी साड़ी है। तो आज के हॉल में जो बहुत ज़्यादा हैवी नहीं वेयर करना चाहते हैं उनके लिए भी साड़ी है और जो बहुत ज़्यादा हैवी वेयर करना चाहते हैं उनके लिए भी साड़ी है और सिंपल भी साड़ी है। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए शुरू करते हैं हॉल को। तो जो फर्स्ट है गाइस, बहुत ही ब्यूटीफुल सी, बहुत ही गॉर्जियस सी मुझे साड़ी रिसीव हुई है। ये ब्लैक कलर की साड़ी मुझे रिसीव हुई है, आप देख सकते हैं। और ब्लैक कलर मुझे साड़ियों में बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो इस तरह की साड़ी मुझे रिसीव हुई है, आप देख सकते हैं। इसकी जो फैब्रिक है सिल्क ब्लेंड लिखा हुआ था और है भी काफ़ी अच्छी सी ये फैब्रिक। यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ी सी सेल्फ डिज़ाइन में आपको मिलती है। बहुत ही लाइट वेटेड, बहुत ही फाइन क्वालिटी की ये फैब्रिक है। इस तरह की पूरी साड़ी में आपको मिल जाती है सेल्फ डिज़ाइन से ये साड़ी। और जो सबसे ज़्यादा अच्छा है इस साड़ी में वो है ये बॉर्डर। तो इस साड़ी में इस तरह की बॉर्डर आपको मिल जाती है। पूरी साड़ी में आपको इस तरह की बॉर्डर मिलती है। तो देख सकते हैं इस बॉर्डर की डिटेलिंग बहुत ही फाइन क्वालिटी की जो बॉर्डर है वो लगी हुई है। इसके ऊपर आपको पर्ल की भी डिटेलिंग मिल जाती है। थोड़ी सी मुकेश वर्क है और पूरी बॉर्डर में आपको जरी वर्क मिलती है। जरी के जो वर्क है बहुत ही फाइन क्वालिटी के हैं। साथ ही साथ आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह के बॉर्डर भी है साड़ी पर। पूरी साड़ी की बॉर्डर इस तरह की मिलती है और बहुत ही अच्छी लगती है वेयर करने के बाद। ठीक है, ये पूरी साड़ी में इस तरह की बॉर्डर आपको मिल जाती है। साड़ी की जो लेंथ है बहुत ही अच्छी है। मैंने वेयर किया था, काफ़ी अच्छी प्लीट्स बनी थी। तो इसकी जो पल्लू है इस तरह की, इसके ऊपर बहुत हैवी वर्क नहीं है, सिर्फ ये बॉर्डर है और आपको इस तरह का ये मिल जाता है। इसकी बॉर्डर जितनी हैवी लग रही है उतनी बिल्कुल भी नहीं है। वेयर करने के बाद बहुत ही कंफर्टेबल है। और इस साड़ी की सबसे अच्छी जो चीज़ है ना, इसकी ब्लाउज़ है। बहुत ही अच्छी सी ब्लाउज़ रिसीव हुई है इसमें, देख सकते हैं ये ब्लाउज़ बहुत ही अच्छी सी ब्लाउज़ के साथ ये साड़ी रिसीव हुई है। इस पर पूरी तरह से जरी वर्क आपको मिल जाता है। यहाँ पर जो साड़ी की बॉर्डर है सेम आपको ब्लाउज़ पे भी मिल जाती है बॉर्डर वाली जो जरी वर्क है वो। बहुत ही अच्छी सी ब्लाउज़ मुझे रिसीव हुई है और इसकी सिर्फ फैब्रिक थी, ये मैंने स्टिच करवा लिया है। तो ये आप ना सोचें कि ये स्टिच्ड ब्लाउज आपको रिसीव होगी। फ्रंट में आपको इस तरह के वर्क मिल जाते हैं और बैक साइड में इस तरह की प्लेन फैब्रिक मिलती है।
मैंने यहाँ पर नेट की स्लीव्स लगवाई है। अगर आपको नेट की चाहिए तो आप नेट की लगवा लो या फिर इनके जो फैब्रिक दे रखे हैं उनसे ही लगवा लो। इस साड़ी को वेयर करने के बाद आप बहुत ज़्यादा अपने आप को एक्सेसराइज नहीं करें because आपकी ब्लाउज़ भी काफ़ी हैवी है। वेयर करने के बाद ये साड़ी आपको बहुत ही अच्छी लगने वाली है। डेफिनेटली आपको बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स मिलेंगे, तो आप जा सकते हैं इस साड़ी के साथ। जो भी इसकी प्राइस होगी मैं मेंशन कर दूंगी। जो सेकंड है गाइस, बहुत ही ब्यूटीफुल सी इस तरह की साड़ी मुझे रिसीव हुई है। आप देख सकते हैं कितनी ब्यूटीफुल साड़ी है ये, ऑसम वाली साड़ी है और बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं है। और ये साड़ी जो है ओरिजिनल कांजीवरम नहीं है because आपको इतने कम रेंज में कांजीवरम नहीं मिलेगी, बट फिर भी इसकी जो लुक आती है वो कांजीवरम वाली आती है। अगर आप बहुत ज़्यादा खर्च करने के मूड में नहीं है तो इस तरह की साड़ियों के साथ आप जा सकते हैं। इसकी लुक भी आती है अच्छी और बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं होती है। तो आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत सी ये साड़ी है। मुझे इस साड़ी की जो लुक है ना बहुत अच्छी लगी और फैब्रिक भी बहुत अच्छी है, कलर ऑसम वाली है गाइस, बहुत ही अच्छी है। तो चलिए शुरू करते हैं और दिखाते हैं इस साड़ी की डिटेलिंग। बहुत ही प्यारी सी साड़ी है। तो देख सकते हैं आप इसके जो कलर और इसका जो वर्क है कितना अच्छा है। यहाँ पर बहुत ही ब्यूटीफुल सी फ्यूशिया पिंक कलर की साड़ी रिसीव होती है। जनरली फ्यूशिया पिंक कलर की जो साड़ी होती है मुझे इतनी नहीं पसंद आती, थोड़े बहुत बॉर्डर या कॉम्बिनेशन के साथ वेयर करना अच्छा लगता है फ्यूशिया पिंक because बहुत ज़्यादा ब्राइट होती है। बट इस वाली साड़ी में ये बहुत ही अच्छी लग रही है, बहुत ही खूबसूरत सी ये साड़ी लग रही है। तो आपको मैं दिखा दूँ यहाँ पर साड़ी की डिटेलिंग। कोई नहीं कह सकता ये कि इतनी कम रेंज की ये साड़ी है, सिर्फ 1900 की ये साड़ी है और साड़ी को वेयर करने के बाद तो आप ऑसम लगने वाले हो, इतने अच्छे लगने वाले हो। तो चलिए देख लेते हैं साड़ी की डिटेलिंग। तो यहाँ पर आपको इस तरह की मिल जाती है पल्लू, पूरी तरह से बनारसी वर्क के साथ में मिलती है। देख सकते हैं पल्लू की डिटेलिंग, इसके जो वीविंग है इसमें कहीं भी आपको थ्रेड निकला हुआ नज़र नहीं आएगा और शाइनिंग भी काफ़ी अच्छी है। बिल्कुल ओरिजिनल जो कांजीवरम होती है ना उस तरह की ये लग रही है, बहुत ही प्यारी सी लग रही है। और आगे बढ़ते हैं तो आपको इस तरह की मिल जाती है गोल्डन बॉर्डर, गोल्डन और पिंक के साथ में इस तरह की बहुत ही रॉयल बॉर्डर आपको मिलती है। पूरी साड़ी में इस तरह की रॉयल बॉर्डर मिल जाती है। देख सकते हैं कितना प्यारा इसका लुक है। और बॉर्डर के ऊपर में यहाँ पर बिल्कुल लाइट पीच कलर मिलती है, ठीक है। बॉर्डर को आप पास से देख सकते हैं कितनी फाइन क्वालिटी है इसकी। बहुत ही औसम वाली साड़ी है गाइस, बहुत ही अच्छी वाली साड़ी है। पूरी साड़ी में आपको इस तरह का वर्क मिल जाता है, जो बनारसी वाला वर्क होता है वही वर्क है, बहुत ही अच्छा सा वर्क है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर थोड़ी सी आपको पिंक के साथ में ऑरेंज और गोल्डन की मिक्सचर मिलती है जो कि बहुत अच्छी लग रही है।
साड़ी की जो कलर कॉम्बिनेशन है ना, बहुत ही औसम लग रही है, बहुत ही प्यारी सी ये साड़ी लग रही है। आप देख सकते हैं वेयर करने के बाद ये कितना अच्छा लगने वाला है, कितनी रॉयल लुक है इस साड़ी की, बहुत ज़्यादा रॉयल लुक है। और इतनी कम प्राइस में इतनी अच्छी क्वालिटी की साड़ी बहुत कम मिलती है। ऑनलाइन में हमेशा शॉपिंग करती हूँ, मेरा काम ही यही है, लेकिन फिर भी इतनी अच्छी क्वालिटी की साड़ियाँ नहीं मिलती है। तो अगर आपके घर में शादी हो या आपको किसी क्लोज रिलेटिव के पास जाना हो शादी में, तो डेफिनेटली आप इसे बाय कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी वाली। अगर आप नहीं बताओगे कोई भी गेस नहीं कर पाएगा ये ओरिजिनल कांजीवरम नहीं है, बहुत अच्छी क्वालिटी है गाइज। तो आप जा सकते हैं इसके साथ, बहुत ही अच्छी वाली ये क्वालिटी है। और आपको यहाँ पर मिल जाती है इस तरह की ब्लाउज़ के लिए फैब्रिक, और ब्लाउज़ की फैब्रिक काफ़ी अच्छी खासी आप देख सकते हैं, बहुत अच्छी खासी ब्लाउज़ की फैब्रिक है। और इसकी जो कलर है ना गाइज, इतनी अच्छी है ना, फ्यूशिया पिंक के साथ में ऑरेंज और पीच की जो मिक्सचर होती है ना, उस तरह की आप देख सकते हैं। थोड़ी सी ये डुअल शेड होती है ना, उस तरह की लग रही है, आपको दिख रहा होगा शायद। और ये स्टिच होने के बाद तो बहुत ही रॉयल लगने वाला है, बहुत ही अच्छा लगने वाला है। ऑसम वाली साड़ी है, बहुत ही अच्छी साड़ी है। और बैक साइड में आपको मैं दिखा दूं इसकी क्वालिटी कितनी अच्छी है, कहीं भी आपको थ्रेड ऐसे भागता हुआ नज़र नहीं आएगा, बिल्कुल नीट वर्क है बैक साइड में। जनरली होता क्या है कि जो थोड़े सस्ते अगर सिल्क की साड़ियाँ या कांजीवरम साड़ियाँ होती हैं तो उनके बैक साइड में बहुत सारे थ्रेड होते हैं जो कि आपकी ज्वेलरी में फंस जाती है, समटाइम्स आपके फिंगर में फंस जाती है, बैंगल्स में भी फंस जाते हैं, तो बहुत इरिटेट करता है आपको। इस तरह की अगर इतनी नीट वर्क है तो आपको ज़रूर से ज़रूर इसे बाय करना चाहिए, because इतनी रीजनेबल और इतनी फाइन क्वालिटी की आपको इस तरह की साड़ी नहीं मिलेगी। और इसकी क्वालिटी आपको कैमरे में भी नज़र आ रहा होगा कितनी प्यारी सी ये साड़ी है, बहुत ही औसम वाली साड़ी है। तो इस तरह की साड़ियों को तो आप ज़रूर बाय करें शादियों में, बहुत ही अच्छा वाला ये पीस है गाइज, हाथ से ना निकल जाए, आउट ऑफ स्टॉक हो सकता है, इसलिए फटाफट से आप बाय कर लें। एंड जो थर्ड है गाइज, बहुत ही ब्यूटीफुल सी साड़ी है। इस वाली साड़ी को मैंने करवा चौथ पे वेयर किया था और इसकी सारे लोग लिंक मांग रहे थे, लिंक दे दो, लिंक दे दो, लिंक दे दो। मैंने इसकी हॉल नहीं की थी, मैंने कहा हॉल करूँगी तभी मैं लिंक दूंगी। सो ये वाली साड़ी जो है बहुत ही अच्छी वाली साड़ी है और ये मेरे हस्बैंड की पसंद की साड़ी है, उन्होंने कहा था तभी मैंने इसे वेयर किया था। मुझे बहुत अच्छी लगी ये साड़ी और वेयर करने के बाद ये साड़ी इतनी अच्छी लग रही थी गाइज, बहुत ही अच्छी लग रही थी। हालांकि मैंने अपने लिए दूसरी साड़ी चूज़ की थी, लेकिन इनको ये पसंद था तो मैंने ये वेयर कर लिया। बट इतने कॉम्प्लीमेंट्स मिले इस साड़ी के लिए, बहुत ही अच्छी साड़ी है, बहुत सारी कॉम्प्लीमेंट्स मिली मुझे। और गाइज अगर आप इसे बाय करते हो तो बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं करोगे, इतनी अच्छी सी ये साड़ी है। और ये है ब्रांड सोच से। सोच की साड़ियाँ अपने आप में बहुत ही औसम होती है। सोच की जो साड़ियाँ होती है ना, मुझे बहुत पसंद भी आती है, बहुत ही अच्छे से उसके डिज़ाइंस होते हैं, एम्ब्रॉयडरी की क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। तो ये जो साड़ी है गाइस, इसमें आपको इस तरह की जरी वर्क के साथ में एम्ब्रॉयडरी मिल जाती है। इस तरह की एम्ब्रॉयडरी के साथ ही साड़ी आपको रिसीव होती है। पूरे बॉर्डर में आपको इस तरह की मिलती है, एलिफेंट से बनी हुई है एम्ब्रॉयडरी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी प्यारी सी स्टोन वर्क है। पूरी साड़ी में आपको इस तरह के वर्क मिल जाते हैं।
बहुत ही अच्छी साड़ी है और सबसे अच्छी बात है इतनी लाइट वेटेड है, इतने हैवी बॉर्डर के बाद भी ये साड़ी आप वेयर करोगे तो पूरे दिन बहुत ही कंफर्टेबल फील करोगे, बिल्कुल भी आपको इरिटेट नहीं करने वाला है। और पूरी साड़ी आपको ब्लू कलर की प्लेन मिलती है और इसकी जो फैब्रिक है आर्ट सिल्क है, बहुत ही अच्छी है। आप इसे वेयर करोगे ना तो मज़ा आ जाएगा। इतनी लाइट वेटेड ये साड़ी है ना, होल डे वेयर किया था करवा चौथ के दिन और सीरियसली बहुत ही कंफर्टेबल है, बहुत ही अच्छा लगा था। आप देख सकते हैं इसे डालने के बाद ये कितना प्यारा लग रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। साड़ी की लेंथ काफ़ी अच्छी है, दिखा दूँ मैं आपको। बहुत सारी प्लीट्स बनी थी इस साड़ी में और यहाँ पर मिल जाती है आपको इस तरह की ब्लाउज़ की फैब्रिक और ये जो बॉर्डर है आपकी स्लीव्स पर आ जाएगा और बैक साइड में आ जाएगा। इसकी जो लुक है, इसकी जो फैब्रिक है ना, ऑसम है गाइस, बिल्कुल भी मिस ना करें। इसकी जो भी प्राइस होगी मैं मेंशन कर दूंगी। एंड जो नेक्स्ट है गाइस ये है ब्रांड मितेरा से और अगेन ये बांधनी प्रिंट की साड़ी आ गई। हर हॉल में एक आ जाती है, अब पता नहीं कब तक आएगी, बट उठा ही लेती हूँ मैं, मुझे अच्छी लगती है इसलिए। तो ये वाली जो साड़ी है इसे मैंने बहुत टाइम से विश लिस्ट में डाल रखा था because Mitera की जो साड़ियाँ होती है बहुत अच्छी होती है, उनकी जो क्वालिटी होती है ना बहुत अच्छी होती है। आप देख सकते हैं यहाँ पर गोटे पट्टी की कितनी हैवी वर्क है, तो इस तरह की पूरी साड़ी में हैवी वर्क मिल जाती है आपको, देख सकते हैं। और कितनी फाइन वर्क है आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको प्रिंट दिख रहा है येलो वाइट एंड रेड से है, ठीक है। और साड़ी की लेंथ काफ़ी अच्छी है, बहुत ही अच्छी है साड़ी की लेंथ। वेयर करोगे आप बहुत सारी प्लीट्स बन जाती है इसमें। और साड़ी के पल्लू पे आपको इस तरह की गोटे पट्टी का वर्क मिल जाता है यहाँ पर, और इस तरह से छोटे छोटे से आपको मिल जाती है गोटे पट्टी की फ्लावर। इस साड़ी को थोड़ी सी डिज़ाइनर लुक देने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर कितनी प्यारी सी पतली सी पाइपिंग होती है ना, उस तरह की लगी हुई है, देख सकते हैं आप। ये फ्यूशिया पिंक कलर से यहाँ पर आपको मिल जाती है पाइपिंग और ये इतनी अच्छी लग रही है, बिल्कुल डिजाइनर साड़ी की लुक आ रही है। और पूरी साड़ी आपको इस तरह की मिलती है प्रिंट वाली। साड़ी की जो फैब्रिक है बहुत ही अच्छी फैब्रिक है, इसकी जो जॉर्जेट की क्वालिटी है ना गाइस बहुत अच्छी वाली। इस तरह की जो साड़ी है ना काफ़ी टाइम तक चल सकती है। आपके घर में कोई शादी पार्टी या कुछ भी पूजा वूजा होता है या आपको कभी भी किसी ऐसे ओकेजन पे जाना हो तो आप इसे कभी भी वेयर कर सकते हो और कभी भी आपकी ये साड़ी आउटडेटेड नहीं लगेगी, क्योंकि इस तरह की साड़ियाँ हमेशा ही अच्छी लगती है। यहाँ पर आपको मिल जाती है इस तरह की ब्लाउज की फैब्रिक। ये वाला जो पार्ट है आपके स्लीव्स पे आएगी, बहुत ही अच्छी सी लग रही है, आप देख सकते हैं। जो डिज़ाइन है और इसका जो पैटर्न है ना पूरी तरह से इसे डिज़ाइनर लुक दे दिया है, तो डेफिनेटली आप इसके साथ जा सकते हैं। एंड जो लास्ट है गाइस ये बहुत ही अच्छी सी साड़ी है, अगेन ब्लैक कलर जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत ही औसम वाली साड़ी है। देख सकते हैं कितनी ब्यूटीफुल साड़ी मुझे रिसीव हुई है।
और ये है ब्रांड Tikhi Imli से। Tikhi Imli की जो साड़ियाँ होती है ना, Tikhi Imli की तरह ही होती है, बहुत अच्छी होती है। Tikhi Imli की साड़ियाँ ज़रूर ट्राई करें, बहुत अच्छी होती है। तो यहाँ पर मुझे इस तरह की साड़ी रिसीव हुई है और ये मैंने अभी सेल में लिया था। साड़ी है गाइस, इतनी औसम वाली साड़ी है, देख सकते हैं आप कितनी ब्यूटीफुल सी साड़ी है। आप देख सकते हैं इसके ऊपर पूरी साड़ी में आपको मुकेश वर्क मिल जाता है। ये जो है ये मुकेश वर्क है, आप देख सकते हैं। थोड़ी सी मेटेलिक थ्रेड होती है ना उस तरह की, और बहुत ही फाइन क्वालिटी के वर्क के साथ ये रिसीव हुई है गाइज, आप देख सकते हैं। कहीं से भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि इसके वर्क में कोई कमी है, कहीं से टूटा फूटा या कुछ झड़ा हुआ, ऐसा कुछ भी आपको नहीं मिलेगा। इतनी फाइन क्वालिटी की वर्क रिसीव हुई है, कुछ कहना नहीं है। जॉर्जेट है, इस वजह से ट्रांजी है, तो साड़ियाँ जितनी ट्रांजी होती है अच्छी लगती है, पतले भी लगते हैं इस तरह की साड़ियाँ वेयर करने के बाद। अगर आपको इस तरह की साड़ियाँ वेयर करना पसंद है तो डेफिनेटली आप इसे लें, बहुत ही अच्छी वाली साड़ी है। साड़ी की लेंथ भी अच्छी है और यहाँ पर आपको कॉर्नर में इस तरह की मिल जाती है बॉर्डर, ये गोल्डन बॉर्डर। इस पतली सी बॉर्डर से ही कितनी ब्यूटी बढ़ गई इस साड़ी की, आप देख सकते हैं। पूरी साड़ी में आपको इस तरह की बॉर्डर मिलेगी और यहाँ पर आपको मिल जाती है इस तरह की लेस। तो इस वाले आ, लेस को शायद बोलते हैं पाकिस्तानी लेस। आप इसे किसी भी चीज़ पर लगा लो, बहुत ही खूबसूरत लगता है। और इस पल्लू के ऊपर आप देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है ये। ये है पाकिस्तानी लेस और ऑसम वाली लेस है। आप देख सकते हैं साड़ी को कितनी अच्छी लग रही है। अपने आप में ये पूरी तरह से पार्टी वेयर साड़ी है। खासकर गर्ल्स जो बहुत ज़्यादा हैवी साड़ियाँ नहीं कैरी कर सकती हैं उनके लिए ये साड़ी बहुत ही अप्रोप्रिएट है। इतनी लाइट वेटेड साड़ी है, बहुत ही लाइट वेटेड साड़ी है, संभालना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगा। तो जो गर्ल्स साड़ी वेयर करना चाहती हैं शादियों में, पार्टी में, इस तरह की साड़ी के साथ जा सकती हैं। बहुत कम प्राइस की साड़ी है। इसकी जो फैब्रिक है जॉर्जेट है, इस वजह से ये काफ़ी लाइट वेटेड है। तो आप जा सकते हैं इसके साथ, जो भी इसकी प्राइस होगी मैं मेंशन कर दूंगी। और इसके साथ में जो ब्लाउज़ के फैब्रिक रिसीव हुई है वो भी बहुत ही अच्छी सी रिसीव हुई है, आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा गोल्डन और कॉपर की मिक्सचर वाली, ना तो ये प्योर गोल्डन है और ना तो कॉपर है, ये बहुत ज़्यादा ब्राइट नहीं है ये गोल्डन, बट ये गोल्डन कलर ना बहुत ही अच्छा वाला कलर है। उस तरह की साड़ी पे अगर आप इस तरह के ब्लाउज़ को वेयर करते हो तो बहुत ही अच्छे लगने वाले हो। बिल्कुल डिज़ाइनर ब्लाउज़ बनेगी। इस सिंपल ब्लाउज स्टिच करवा लो लेकिन बिल्कुल डिज़ाइनर लुक आएगा आप वेयर करोगे तो। चाहो तो इसे बैकलेस बनवा लो, बैकलेस बहुत ही अच्छा लगने वाला है। आपकी मर्जी है, आप जिस तरह की चाहो स्टिच करवा सकते हो। और ब्लाउज की जो फैब्रिक है सफिशिएंट है। कुल मिलाकर मुझे ये साड़ी और ब्लाउज दोनों बहुत ही अच्छी लगी। बहुत कम रेंज में अगर आप कुछ पार्टी वेयर ढूंढ रहे हैं तो डेफिनेटली आप इसके साथ जा सकते हैं। सो गाइज, ये थी मेरी आज की हॉल। होप आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। हेल्पफुल रही हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको टाइमली मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलती रहे। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।